नागलोक में शेषनाग की जिंदगी बहुत ही सरल और आराम की थी। नागलोक में सभी नाग नागिन शेषनाग का बहुत ही सम्मान करते थे और डरते भी थे, मगर शेषनाग को अपनी जिंदगी में कुछ खालीपन लगता था। वो अक्सर बैठकर सोचते थे कि आखिर ऐसा क्या है जो उनके पास नहीं है। एक रोज शेषनाग अपने सिंहासन पर बैठे थे और उनके मन में ख्याल आता है,
मेरा जीवन कितना साधारण है। मेरे पास ये नागलोक की शक्तियां होने पर भी मैं खुद को कमजोर सा ही लगता हूँ। ऐसा क्यों है?
तभी वहां से नील नाम का एक छोटा सा नाग गुजर रहा था। उसने शेषनाग को यूं उलझन में देखकर पूछा।
शेषनाग, क्या हुआ आपको? आप कुछ परेशान नजर आ रहे हैं। नहीं नहीं नन्हे नाग, ऐसी कोई बात नहीं है। जाओ, तुम अपने कमरे में जाओ। शेषनाग, मैं छोटा जरूर हूँ, मगर क्या पता आपकी समस्या सुलझा सकूं। अक्सर छोटे बड़ों की बड़ी बड़ी समस्या का समाधान बता देते हैं।
यह सुनते ही शेषनाग हंसने लगते हैं और नील के सर पर हाथ फेरकर अपनी बात कहते हैं।
नील, मैं इस पूरे नागलोक में सबसे शक्तिशाली हूँ। लोग मुझसे डरते भी हैं और मेरी इज्जत भी करते हैं। मेरे पास सब कुछ है, अपार शक्तियां हैं, मगर फिर भी मेरे जीवन में मुझे कुछ कमी महसूस होती है और वो कमी क्या है, उसे कैसे दूर करूं, ये सोच सोच कर मैं पागल हो रहा हूँ। इतनी सी बात शेषनाग, ये तो अंधे को भी नजर आ जाएगा कि आखिर आपके जीवन में किस चीज का दुख है। बताओ नील, मुझे बताओ, उस कमी को पूरा करने के लिए मैं कुछ भी करूंगा। शेषनाग, आपको एक साथी की जरूरत है जिसे आप प्रेम कर सके और वो भी आपको प्रेम करे, अर्थात आपको वास्तविक प्रेम की जरूरत है।
यह सुनते ही शेषनाग सोच में पड़ गए और शेषनाग मन में सभी दृश्य देखते हैं कि कैसे वो रोज सुबह अपना दिन शुरू करते हैं और इसी नागलोक में भटक कर रह जाते हैं। कभी नागलोक में खेल रहे बच्चों के पास जाकर या कभी झगड़ते हुए नाग नागिन को डांटकर वो अपना जीवन इसी में बिता रहे थे।
तुमने मुझे मेरी आधी समस्या के बारे में तो बता दिया, अब इसका हल क्या होगा वो भी बताओ नील। शेषनाग, आपको अपने जीवन में प्यार की तलाश करनी होगी, आपको प्यार महसूस करना होगा। ऐसा जीवन आपका इंतजार कर रहा है जो इस नागलोक के जीवन से एकदम अलग होगा। तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो नील। नागलोक में देखिए, यहाँ बहुत सी नागिन आप पर जान देने को तैयार है। आपको इनमें से कौन पसंद है?
शेषनाग अपने चारों ओर देखते हैं। वहां बहुत सी सुंदर नागिनें शेषनाग की ओर देखकर मुस्कुरा रही थी।
नहीं नील, मुझे इनमें से किसी से भी प्रेम नहीं है। हे नाग, नागलोक में इतनी सुंदर नागिनें हैं, फिर भी कोई भी आपका दिल नहीं जीत सकी, ऐसा क्यों?
नील, अगर तुम सच्चे प्रेम के बारे में जानते हो तो ये भी जानते होगे कि प्यार कोई रूप रंग देखकर नहीं होता, मन से होता है और मुझे इनमें से किसी से भी प्रेम नहीं है। तो इसका तो केवल एक ही उपाय है शेषनाग, आपको नागलोक छोड़कर पृथ्वी लोक पर जाकर प्यार की तलाश करनी होगी।
शेषनाग को नील का विचार बहुत पसंद आता है और वो नील का सिर सहलाते हैं।
शाबाश नील, तुम बहुत समझदार हो, मैं ऐसा ही करूँगा, मगर मैं शेषनाग हूँ, नागलोक को अकेला कैसे छोड़ूं? शेषनाग, क्या ये ज़िम्मेदारी किसी को सौंपी नहीं जा सकती है?
शेषनाग अपनी यह ज़िम्मेदारी नागलोक के सबसे खास दोस्त पलाश को नागलोक की ज़िम्मेदारी सौंपते हैं।
पलाश, ये काम बहुत ज़िम्मेदारी का है और तुम मेरे सबसे अच्छे दोस्त हो। मैं जब तक वापस लौट कर आऊँ, तुम यहाँ सब संभाल लेना। तुम फ़िक्र मत करो मित्र, मैं तुम्हारी इस गद्दी को अमानत की तरह संभाल के रखूँगा।
और शेषनाग नागलोक से बाहर आते हुए नील से कहते हैं,
नील, मैं एक शक्तिशाली नाग हूँ। यदि मैं शक्तियों के साथ पृथ्वी लोक पर गया तो मैं कैसे सच्चा प्यार पा सकूँगा? पृथ्वी पर तो साधारण इंसान रहते हैं ना। शेषनाग, इसका भी एक उपाय है, क्यों ना आप नाग देवता की आराधना करो।
शेषनाग ऐसा ही करते हैं और नाग देवता प्रकट होते हैं।
बोलो बस, मुझे क्यों याद किया? हे संपूर्ण नागलोक के देव, मैं अपनी शक्तियों का त्याग कर साधारण जीवन जीना चाहता हूँ, पर यह संभव नहीं है, क्योंकि तुम नागलोक के सबसे शक्तिशाली नाग हो। तुम कैसे अपनी शक्तियाँ त्याग सकते हो?
पर शेषनाग अपनी जिद पर अड़े रहे और बार बार साधारण मनुष्य में बदलने के लिए कहते गए
ठीक है, एक रास्ता है।
और अपने पास से एक बोतल निकालकर शेषनाग को देते हैं।
बस तुम इस जादुई जल से भरी बोतल में अपनी विष की थैली निकाल कर रख दो और बाकी शक्तियाँ भी डाल दो। और जब तुम्हें लगे कि तुम्हें शक्ति दोबारा चाहिए तो तुम ये जल पी लेना। इससे तुम्हें तुम्हारी शक्तियाँ वापस मिल जाएँगी। मगर ध्यान रहे, ये बस एक बार ही हो सकता है।
और नाग देवता गायब हो जाते हैं।
नील, ये मेरी शक्तियों की बोतल तुम अपने पास रखो। मैं नहीं चाहता कि पृथ्वी लोक पर मैं जोश में इसे वापस पीकर मनुष्य का जीवन त्याग दूँ। शेषनाग, आप निश्चित रहिए, मैं इसका पूरा ध्यान रखूँगा।
और शेषनाग पृथ्वी लोक पर पहुँच जाते हैं और जंगल में ही रहने का निश्चय करते हैं। कुछ दिन गुजर जाते हैं, मगर उन्हें कोई कन्या नज़र नहीं आती है।
लगता है साधारण मनुष्य का जीवन इतना भी सरल नहीं होता। मुझे मेरी तलाश के लिए यहाँ इंतज़ार करने की बजाय चलते रहना होगा।
और जंगल के अंदर चलने लगते हैं। चलते चलते उनकी नज़र कुएँ पर पड़ती है
आ, अब शीतल जल पीकर प्यास बुझाऊँगा।
कि तभी दूर से एक दुपट्टा लहराता हुआ शेषनाग के चेहरे पर आकर गिरता है। दुपट्टे के अंदर से शेषनाग देखते हैं कि एक लड़की हिरन की तरह भागती हुई उनकी ओर आ रही है। अरे अरे, रुको तो, कहाँ उड़े जा रहे हो तुम? और भागते हुए शेषनाग के पास आकर खड़ी हो जाती है। शेषनाग का चेहरा दुपट्टे की वजह से ढका हुआ था। वो लड़की को देख नहीं पा रहे थे कि तभी उस लड़की ने दुपट्टा हटा लिया। ओफो, यहाँ उड़ रहे हो तुम? अरे ये क्या, मुझे माफ करना। और लड़की पलट जाती है। शेषनाग अचानक से यह सब होने की वजह से समझ नहीं पाए। जैसे ही वो उसकी वापस मुड़ने का इंतजार करते हैं, तभी एक दूसरी लड़की उसका हाथ खींचकर उसे वहां से ले जाती है और शेषनाग उसका चेहरा नहीं देख पाते हैं। शेषनाग देखते हैं कि भागते हुए लड़की के पांव की एक पायल टूटकर गिर जाती है। शेषनाग जाकर उस पायल को हाथ में उठाते हैं।
मुझे आज से पहले ऐसा कभी महसूस नहीं हुआ। कौन थी वो कन्या जिसने बिना छुए ही मेरे दिल को छू लिया है?
शेषनाग पूरी रात उस कुएं के पास वाले पेड़ के नीचे बिताते हैं और करवटें लेते रहते हैं।
आखिर ऐसा क्या था उस लड़की में जिसका चेहरा देखे बिना मैं उसे भूल नहीं पा रहा हूँ? मुझे उसे ढूंढना ही होगा।
और फिर सफेद धोती और लाल कुर्ता पहनकर कंधे पर एक पुराना तौलिया रखे हुए एक कपड़ों की पोटली बगल में टांग कर शेषनाग साधारण मानव के रूप में गांव की ओर निकल पड़ते हैं और जंगल में चलते चलते एक छोटे से गांव के बाहर जाकर खड़े हो जाते हैं।
यहाँ तो जंगल का अंत हो रहा है, क्या पता मेरी तलाश का भी अंत यही हो जाए।
और वो गांव के अंदर चलते हैं। तभी उन्हें पायल के घुंघरू की आवाज आती है और वहीं हंसने की आवाज आती है। शेषनाग चारों ओर देखते हैं।
अरे, यह आवाज़ तो इसी घर से आ रही है। ज़रूर वो लड़की इसी घर में रह रही होगी। मुझे पहले ये देखना चाहिए।
शेषनाग भेष बदलकर दाढ़ी मूछ लगाकर उस घर के बाहर जाकर आवाज लगाते हैं।
कंगन चमकाने के लिए, झुमकों में घुंघरू लगाने के लिए, कंगन बनाने के लिए या किसी की टूटी पायल जोड़ने के लिए मैं मुसाफिर आया बड़ी दूर से।
यह सुनते ही आसपास की बहुत सारी लड़कियां और औरतें बाहर निकलकर आई, मगर शेषनाग की निगाहें भीड़ में बस उसी टूटी पायल वाली लड़की को ढूंढ रही थी। शेषनाग सबके पांव की ओर देखते हैं।
इनमें से तो वो कुएं वाली लड़की कोई भी नहीं है, न जाने वो यहाँ है भी या नहीं, कैसी दिखती होगी वो।
और उदास होकर अपना सामान समेटने लगे कि तभी भीड़ के अंदर से एक आवाज आती है। अरे अरे रुको पायल वाले भैया, जाओ मत, देखो मेरी एक पायल टूट गई है।
ये ये तो वही आवाज है, बस भीड़ में से ये आवाज किसकी है?
तभी वो लड़की अपना पाँव शेषनाग के आगे कर देती है। लो मेरी पायल भी बना दो अब आप। शेषनाग देखते हैं कि लड़की के पाँव में वही पायल रहती है जिसका एक हिस्सा शेषनाग के पास था। शेषनाग नजर उठाकर उस लड़की को देखते हैं और बस एक टक देखते ही रह जाते हैं।
मैंने आज से पहले कभी इतनी खूबसूरत लड़की नहीं देखी है। कौन है ये अप्सरा और पृथ्वी लोक पर क्या कर रही है?
पायल जुड़ते ही वो लड़की फिर से भागने लगती है। तभी भीड़ में से आवाज आती है, बस कर खनक, कितना भागेगी, जब देखो भागती ही रहती है।
खनक जितनी सुंदर, ये उतना ही सुंदर इसका नाम भी है, बिल्कुल इस पायल जैसा। अब मुझे इसके साथ ही अपनी जिंदगी बितानी है और ये मेरे प्यार की तलाश खत्म करती है, यानी यहाँ मेरे प्यार की तलाश खत्म हो गई है। मगर मैं इसके करीब कैसे जाऊंगा? मुझे कोई तरकीब लगानी होगी।
शेषनाग खनक को देखकर वापस जंगल की ओर चले गए और रात में खुले आसमान के नीचे लेट गए।
आखिर एक साधारण कन्या में इतना तेज कैसे कि मैं खुद को उसके पास खिंचा हुआ महसूस कर रहा हूँ।
तभी शेषनाग की नजर ऊपर आसमान पर पड़ी तो शेषनाग को खनक का चेहरा आसमान में नजर आया, जिसे देख शेषनाग एकदम मंत्रमुग्ध हो उठे। और शेषनाग सोच में पड़ जाते हैं कि वो और खनक दोनों नागलोक में नृत्य कर रहे हैं और खनक नागिन अवतार में शेषनाग के साथ है। पूरा नागलोक दोनों पर फूलों की बारिश कर रहा है और खनक शर्माते हुए शेषनाग के गले लग जाती है। शेषनाग ऐसी कल्पना करते हुए नींद में डूब जाते हैं और फिर उनकी आंख अगले दिन उसी पायल की आवाज से खुलती है। शेषनाग जल्दी से खड़े होकर पेड़ की आड़ में छिप जाते हैं और देखते हैं कि कुछ लड़कियां कुएं में पानी भरने के लिए आती हैं। उनमें खनक भी होती है। तभी एक लड़की खनक पर चिल्लाते हुए अपना मटका भी खनक के हाथ में थमाकर वापस गांव की ओर चली जाती है। खनक उसे कुछ नहीं बोलती, पर खनक की दोस्त रेखा यह देखकर खनक को समझाती है। खनक, तू कब तक ये सब सहन करती रहेगी? आखिर तुझे तेरे लिए आवाज उठानी ही होगी। पर वो मेरी बहन है।
खनक बहुत भोली है तू तू हमेशा पूनम को बहन मानती है, मगर उसने तुझे कभी अपना नहीं माना और काका काकी भी तुझसे सौतेला बर्ताव ही करते हैं। कोई बात नहीं रेखा, एक पानी का मटका ही तो है, इतनी सी बात पर क्या नाराज होना, वैसे भी पूनम मुझसे छोटी है। और सभी कुएं से पानी भरकर वापस गांव की ओर चले गए।
तो वो बदतमीज लड़की खनक की बहन थी और वो समझदार दिखने वाली लड़की उसकी दोस्त। जरूर बेचारी किसी मुश्किल समय से गुजर रही है, मुझे इसकी मदद करनी होगी।
और शेषनाग एक नौकर का भेष बनाकर गांव की ओर निकल पड़े और खनक के घर में चले गए।
मालकिन, अरे ओ मालकिन, घर में कोई है क्या?
अंदर से खनक की सौतेली माँ कल्याणी निकल कर आती है।
कौन है? बताओ क्या चाहिए?
वो मेरा नाम जनक है, मैं काम की तलाश में भटक रहा हूँ। यहाँ मैंने लोगों से पूछा तो उन्होंने बताया कि गांव में सबसे दयालु सेठानी तो आप ही हैं, जो मुझ जैसे गरीब को काम पर रख सकती हैं।
नहीं नहीं, यहाँ कोई भी काम नहीं है। जाओ तुम यहाँ से, कहीं और काम ढूंढो।
पर सेठानी जी, मुझ अनपढ़ को कोई क्यों काम देगा? मुझे आप ही रख लीजिए, मुझे पैसे भी नहीं चाहिए, बस खाने को रोटी और सोने को थोड़ी सी जगह दे देना।
तभी पूनम अपनी माँ के पास जाकर उसे समझाती है।
माँ, रख लेते हैं ना इसे काम पर, वैसे भी हमें एक माली की जरूरत थी। यह बेवकूफ सा लगता है, तो हम इससे बाकी काम भी करवा लेंगे।
कल्याणी को पूनम की बात सही लगती है और वो जनक को काम पर रख लेती है और फिर अपना घर दिखाने लगती है। जनक बनी शेषनाग की आंखें घर के हर कोने में बस खनक को तलाश कर रही थी।
कहाँ होगी वो चंचल सी लड़की, पता नहीं अभी किसको तंग कर रही होगी।
तभी एक लड़का खनक के कान पकड़कर उसे खींचता हुआ लाता है। वह पूनम का छोटा भाई दीपक था।
माँ, माँ देखो इसकी हरकत।
हाय राम, अब क्या कर दिया इस बोझ ने?
माँ, मैंने इसको बगीचे से फूल तोड़ते हुए पकड़ा है। मैंने देखा ये सबकी नजर बचाते हुए फूल तोड़कर अपने बालों में लगा रही थी।
कल्याणी भी खनक के कान खींचती है।
क्यों री लड़की, तू सुधरेगी नहीं? मैं सब जानती हूँ कि ये सब करके तू मेरी बेटी से अधिक सुंदर दिखना चाहती है। पहले ही उसके लिए आए हुए शादी के रिश्ते तुड़वा चुकी है। लगता है अब तुझे वहीं छोड़कर आना होगा जहां से उठाया था, उसी जंगल में, वरना जब तक तू इस घर में है मेरी बेटी की तो शादी हो ही नहीं सकती। हाँ माँ, खनक को देखने के बाद कोई मुझसे शादी के लिए हाँ नहीं करता, सब इसी को पसंद करते हैं। <laughs> चुप हो जा मेरी बिटिया, देख तूने मेरी फूल सी लाडो को रुला दिया। अब जाकर रसोई में इसके लिए कुछ अच्छा खाना बना, जा।
जी माँ जी, अभी लाई। खनक भी रोते हुए रसोई में जाकर काम करने लग जाती है।
क्यों रे नौकर, यहाँ कोई फ़िल्म चल रही है जो खड़ा खड़ा देख रहा है? पॉपकॉर्न भी लाऊं तेरे लिए। चल अपना काम कर जाकर।
जनक खनक के साथ यह होता देख रोने लगा। जैसे ही उसका आँसू धरती पर गिरा, वो धरती में समाता हुआ नागलोक में जाकर नील पर बरस गया।
ये क्या, मेरे शेषनाग पर ज़रूर कोई दुख आया है। मुझे उनकी शक्तियों वाली बोतल उन्हें दे देनी चाहिए, पर पहले मुझे देखकर आना चाहिए।
जनक बाज़ार से सब्ज़ियाँ लाकर रसोई घर में जाता है और वहाँ खड़ी खनक को रोता देखता है।
खनक, तुम रोते हुए बिल्कुल मछली जैसी लगती हो।
मछली जैसी?
हाँ, मछली भी रो रो कर पूरा तालाब पानी से भर देती है।
खनक हँसते हुए। <laughs> अरे वो पानी रोने की वजह से नहीं होता बुद्धू। <laughs>
देखा, हंसा दिया ना तुम्हें, कितनी प्यारी लगती हो तुम हँसते हुए।
खनक ने आज से पहले अपनी तारीफ़ किसी से नहीं सुनी थी तो उसे बहुत अच्छा लगता है। तभी जनक खनक की मुट्ठी में एक मुरझाया हुआ फूल दबा देखता है और बगीचे में जाकर चुपचाप एक नया फूल लाकर देता है।
ये लो खनक, ये तुम्हें और भी सुंदर बनाएगा।
खनक उसे बालों में लगा लेती है और इतराने लगती है। जनक और खनक की दोस्ती हो जाती है। शेषनाग खनक से हुई दोस्ती को देख मन में बहुत खुश होते हैं।
बस खनक, अब धीरे धीरे हम दोनों के बीच में प्रेम पैदा होने लगेगा।
तभी नील नागलोक से शेषनाग को ढूंढता हुआ जंगल में आ जाता है और वहाँ नागलोक में पलाश शेषनाग की गद्दी पर बैठा हुआ था। नागलोक वासी अब रोज सुबह शाम पलाश के सामने सिर झुकाकर जाते थे। यदि नागलोक में किसी को भी कोई समस्या होती तो सभी पलाश के पास ही आते थे। एक दिन दो नाग आपस में झगड़ते हुए पलाश के पास आते हैं।
हे महान नाग, मुझसे इसने लड़ाई की है और अब मैं इस नाग को मार डालूँगा। क्या तू मुझे मारेगा? नागदेव, आप मुझे आज्ञा दें, इसे तो मैं ही मारूँगा।
पलाश को यह देख बहुत मज़ा आता है और वो दोनों की लड़ाई छुड़ाने की बजाय दोनों के बीच एक मुकाबला करा देता है। नागलोक के सभी नाग नागिन मुकाबला देखते हैं, जिसे देखने के लिए पलाश टिकट भी रखता है।
अरे, ऐसा नागलोक में कभी नहीं हुआ।
होगा भी क्यों? हमारे शेषनाग तो बहुत शांति प्रिय नागदेव थे। यह पलाश तो बहुत ही क्रूर नाग निकला।
हाँ, तुम सही कह रही हो, पर अब क्या कर सकते हैं?
और मुकाबले में दोनों नाग आपस में खूब लड़ते हैं।
लड़ो और लड़ो, खत्म कर दो एक दूसरे को।
और लड़ाई के दौरान एक नाग की मृत्यु हो जाती है। यह देख सारा नागलोक भी भयभीत हो जाता है।
हा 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 हा, देखा, अब ऐसे ही इंसाफ होगा। जो ताकतवर होगा बस वही रहेगा मेरे नागलोक में, और जो इस जैसा कमज़ोर होगा उसके लिए ऐसे ही मुकाबले होंगे।
यह सुनते ही सारे ताकतवर नाग पलाश के पास आ जाते हैं।
हे महान बलशाली नाग, हमें आप अपनी शरण में ले लें। हम आपकी सुरक्षा को मजबूती देंगे।
तभी कमजोर नाग आकर पलाश की सेवा करने का प्रस्ताव देते हैं और नागलोक की नागिनों से पलाश नृत्य कराने लगा। पलाश को यह सब देखकर बहुत मजा आ रहा था।
कितने आराम की जिंदगी है। आज पूरा नागलोक मेरे आगे झुका हुआ है, मगर कल जब शेषनाग वापस आ जाएगा तब मैं क्या करूंगा?
तभी उन नागों में से एक मिराज नाम का नाग बोलता है,
नाग अगर शेषनाग पृथ्वीलोक से कभी वापस ही ना लौटे तो तो क्या? तो इस राजगद्दी पर आप ही बैठे रहेंगे और यूं ही नागलोक पर राज करेंगे।
पलाश यह सुनकर खुश होता है और दोनों खूब हंसते हैं।
ये तो बहुत ही उत्तम विचार है। यदि मैं शेषनाग का काम पृथ्वी लोक पर ही तमाम कर दूं तो ये नागलोक मेरा हो जाएगा।
उधर जनक और खनक के बीच दोस्ती बढ़ती जा रही थी। अब जनक और खनक रसोई में साथ काम करने लगे और खाना भी साथ ही बैठकर खाते थे। अच्छा जनक, तुम्हारे परिवार में कौन-कौन है और तुम यहाँ क्या करने आए हो?
वो मैं अनाथ हूँ खनक, मेरा इस दुनिया में कोई नहीं है।
खनक यह सुनकर जनक का हाथ पकड़ लेती है। ऐसी बात नहीं है जनक, आज से तुम अनाथ नहीं हो। मैं हूं ना तुम्हारी दोस्त और हमेशा रहूंगी। जैसे ही खनक जनक का हाथ छूती है, जनक को अचानक से जोर का झटका लगता है और वो जल्दी से भागता हुआ जंगल की ओर चला जाता है। क्या हुआ जनक, तुम ठीक तो हो? किधर जा रहे हो?
ये क्या? पर ये कैसे संभव हो सकता है? खनक के छूते ही मुझे झटका क्यों लगा, जैसे वो भी एक नागिन हो।
मगर खनक एक नागिन कैसे हो सकती है? वो तो साधारण मनुष्य है। अब देखिए आगे, क्या जनक का शक सही होगा? क्या है खनक का सच? या शेषनाग के लिए यह कोई मायावी चाल होगा? दूसरी ओर क्या पलाश नागलोक पर यूं ही राज करेगा और शेषनाग के लिए कैसी मुश्किलें खड़ा करेगा? वहीं क्या नील अपनी सूझबूझ से शेषनाग की मदद कर सकेगा? ऐसे ही बहुत से सवालों के जवाब पाने के लिए देखते रहिए शेषनाग और नागिन की प्रेम कहानी का अगला भाग। जनक जैसे ही खनक का हाथ छूता है, उसे जोर का झटका लगता है और भागकर जंगल में चला जाता है। अरे, इसको क्या हो गया अब? भागना तो मेरा काम है, ये पागल क्यों भाग गया?
ये क्या हुआ? मुझे ऐसा क्यों महसूस हुआ जैसे मैं अपने ही जैसे से मिल रहा था? पर खनक तो एक मामूली इंसान है, तो फिर वो क्या था?
नील यह सब पेड़ के पीछे छुपकर देख रहा था।
ऐसी इंटरेस्टिंग स्टोरी देखने के लिए Subscribe करें हमारा चैनल लव सिटी और हाँ, बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें ताकि हमारी कोई भी स्टोरी आपसे मिस ना हो जाए।
जरूर शेष नाग मुसीबत में होंगे, मुझे उनकी मदद करनी ही होगी। मगर मैं क्या करूं ऐसा जो इन्हें पता भी ना चले और मैं मदद भी कर दूं।
तभी नील एक बूढ़ी औरत का भेष बना लेता है और शेषनाग के आगे से गुजरता है।
क्या हुआ बेटा? मुझे तो तुम बहुत परेशान लग रहे हो।
नहीं नहीं माँ जी, ऐसी कोई बात नहीं है। आप कहाँ जा रही हैं? आइए मैं आपको छोड़ देता हूँ।
जनक मन में सोचता है, मैं इन्हें छूकर देखता हूँ, क्या पता वो सब मेरे ही मन का वहम हो। और जनक बुढ़िया का हाथ पकड़ता है, पर बुढ़िया के रूप में अंदर नील था, इसलिए जनक को तब भी झटका लगता है और वो बुढ़िया को छोड़कर तुरंत ही वहां से भागने लगता है।
क्या हुआ बेटा? मुझे तुम अपनी बात कह सकते हो।
माँ जी, मैं एक लड़की को बहुत पसंद करता हूँ, पर कहने से डरता हूँ, और मैं तो उसके बारे में अधिक कुछ जानता भी नहीं हूँ।
नील मन में मुस्कुराता हुआ।
इतनी सी बात पर परेशान हो रहे हो बेटा? यदि ऐसा है तो सबसे पहले तुम्हें उस लड़की के मन में अपने लिए प्रेम जगाना होगा, उसके करीब जाना होगा, उसके बाद उससे उसके बारे में पूछ सकते हो।
जनक मुस्कुराता हुआ बुढ़िया को कुएं के पास बिठा ही रहा था कि तभी उसे फिर करंट के झटके लगे।
लगता है मुझे ही कोई तकलीफ है जो सभी नारियों के स्पर्श से मेरे बदन में झटके लग रहे हैं।
और जनक खनक की बात को अनसुना कर वापस घर लौट जाता है। कहाँ चले गए थे तुम बुद्धू राम? मैं तो डर ही गई थी। मुझे लगा कि तुम शायद मेरी शक्ल देखकर डर गए होंगे। <laughs>
ये तुम क्या बोल रही हो? तुमने खुद को आईने में देखा है?
और खनक का हाथ पकड़कर रसोई घर में रखे बड़े बर्तनों के पास ले जाता है।
देखो, इन बर्तनों में अपना चेहरा। तुम्हारे चेहरे की चमक इन लोहे के बर्तनों से कहीं ज्यादा है।
तुम भी ना जनक, मजाक की बातें ना करो अब, और बस काम में मेरा हाथ बटाते चलो, यहाँ बहुत काम पड़ा है।
मैं मजाक नहीं कर रहा खनक, मैंने आज तक तुमसे सुंदर कोई लड़की नहीं देखी, ना इस लोक में और ना ही मेरे परलोक में।
अचानक चुप हो जाता है। तुम्हारा लोक? तुम्हारा कौन सा लोक है? वैसे क्या तुम कोई एलियन वगैरह हो? देखो, अगर ऐसा है तो तुम्हें मुझे अपने उस उड़न खटोले में बिठाना होगा। <laughs> जनक हंसती हुई खनक के चेहरे को देखते हुए।
कितनी सरल और कितनी सुंदर है ये लड़की। ऐसा लग रहा है जैसे मेरा जीवन पूरा हो गया हो और अब इसे अपने साथ नागलोक ले जाऊं।
और खनक को छूते हुए जनक को वही झटका महसूस होता है। इस बार वही झटका खनक को भी लगता है। मुझे जनक के साथ ऐसा महसूस क्यों होता है कि वह मुझ जैसा ही है? पर मुझ जैसा कैसे कोई हो सकता है? मेरा तो पूर्ण जीवन ही अभिशाप है। नहीं नहीं, मेरे राज दबे रहे तो ही अच्छा है।
काम करते हुए कल्याणी खनक को आवाज़ देती है।
अरे ओ खनक, किधर है तू?
कल्याणी की आवाज़ सुनते ही जनक और खनक दोनों कल्याणी के सामने आकर खड़े हो जाते हैं।
जी माँ जी।
ये क्या, मैंने तुझे नहीं इस लड़की को बुलाया था।
<laughs> मैं भी बेवकूफ़ सा नाम सुनते ही आ गया।
<laughs> नहीं नहीं, तुम्हारी गलती नहीं है। वो मेरा और तुम्हारा नाम एक जैसा है ना, इसलिए। वैसे जनक, आज तक मुझसे इतनी बात किसी ने नहीं की। तुम मेरे सबसे अच्छे दोस्त हो। और दोनों अपना अपना काम करने लगे। काम करते समय जनक का हाथ कल्याणी को छू जाता है और वह देखता है कि कल्याणी के छूने से उसके शरीर को कोई भी झटका नहीं लगता।
पर ऐसा क्यों हुआ? मैं एक सामान्य मनुष्य हूँ तो खाना को छूने पर मुझे अलग क्यों लगता है और कल्याणी के छूने से नहीं लगता? मुझे इस बात का पता लगाना होगा कि आखिर खाना कैसी क्यों है।
उधर नागलोक में राज कर रहा पलाश अपने चेले मिराज से कहता है,
मिराज, फ़िलहाल शेषनाग के पास एक भी शक्तियाँ नहीं है और वो एक कमज़ोर तुच्छ इंसान के रूप में है। क्या हमें ये नज़ारा नहीं देखना चाहिए? बिल्कुल नाग, हमें ये शानदार अवसर नहीं चूकना चाहिए। क्यों ना हम दोनों एक बार पृथ्वी लोक देख कर आए।
पलाश को मिराज की बात बहुत पसंद आती है और दोनों साधु का भेष बनाकर पृथ्वी लोक पर आते हैं। मिराज और पलाश कल्याणी के घर के बाहर खड़े होकर आवाज़ लगाते हैं।
लाख निरंजन, भूखे को रोटी दे दो बालक, तुम्हारा भला होगा।
साधुओं की आवाज़ सुनकर जनक रोटियाँ देने बाहर आता है। पुराना गमछा लपेटे, मैली सी धोती और कुर्ता पहने जनक को देखकर पलाश को मन ही मन खूब हँसी आती है।
क्या नाम है तुम्हारा बेटा? जी जनक। कहाँ से आए हो? पास ही के गाँव से आया हूँ काम करने। कहाँ राजा की ज़िंदगी जी रहा था तू और कहाँ यहाँ नौकर बना घूम रहा है, मूर्ख कहीं का। <laughs>
पलाश और जनक आपस में बात कर ही रहे थे कि तभी खनक चिल्लाते हुए बाहर आती है। रुको साधु बाबा, अभी जाना मत, रुको, यह आटा भी लेते जाना। और बाहर आती हुई खनक पर पलाश की नज़र पड़ती है। पलाश बस एक टक खनक को देखते रह जाता है।
इतनी सुंदर कन्या, ये इतनी अत्यधिक सुंदर कन्या आखिर है कौन? आ, बेटी क्या नाम है तुम्हारा?
जी बाबा, मेरा नाम खनक है। और पलाश और मिराज वहाँ से जंगल की ओर चले जाते हैं। तभी कल्याणी पीछे से आवाज़ लगाती है।
क्यों री कलमुही, तेरे पिता छोड़कर गए थे ये आटा जो तू भिखारियों में बांट रही है। जा उनसे वापस मांग कर ला, और बिना लिए आई तो तेरी टांगे तोड़ दूँगी।
और उसे धक्का देकर साधुओं से आटा लाने वापस भेज देती है, मगर मिराज और पलाश गायब हो जाते हैं।
अगर मैं वो आटा लेकर वापस नहीं गई तो माँ जी बहुत मारेगी। <laughs> खनक रोते हुए एक पेड़ के नीचे बैठ जाती है। नील यह सारी घटना पेड़ के पीछे खड़ा होकर देख रहा था।
अरे, ये तो शेषनाग वाली लड़की है। ये बहुत तकलीफ़ में है। मुझे इसकी मदद तो ज़रूर करनी चाहिए।
नील जादू से तुरंत ही एक फेरी वाले का भेष बना लेता है और जंगल में से गुजरने लगता है। नील खनक के सामने जानबूझकर आटे का एक थैला गिराकर आगे निकल जाता है। खनक की नज़र उस पर पड़ती है तो वो फेरी वाले को आवाज़ लगाती है। फेरी वाले भैया, ओ फेरी वाले भैया, ये देखो आपकी गाड़ी से आटे की थैली गिर गई थी।
नहीं नहीं बहन जी, आप ही रखिए। वैसे भी जब गिर ही गई है तो क्या वापस उठाना?
नहीं भैया, मैं कैसे रख लूँ? ये आपकी मेहनत का सामान है जिसे बेचकर आपको पैसे मिलेंगे। मैं कैसे रख लूँ? मेरे पास तो आपको इसके बदले में देने के लिए कुछ भी नहीं है।
अच्छा, यदि ऐसी बात है तो मैं बहुत लंबे समय से गाड़ी खींच कर थक गया हूँ और ये सामान कहीं रख भी नहीं सकता। तो आप मुझे ठंडा पानी पिला दीजिए।
खनक ऐसा ही करती है और बदले में नील उसे आटे का थैला दे देता है। खनक खुशी खुशी घर लौट आती है। जनक यह सब पेड़ के पास खड़ा होकर देख रहा था।
मेरी खनक कितनी स्वाभिमानी है। अब तो मुझे तुमसे और अधिक प्रेम हो गया है खनक। शेषनाग के लिए खनक से उचित कोई लड़की नहीं होगी। मुझे अब इन दोनों को मिलाना ही होगा। मगर उससे पहले एक बार नागलोक में जाकर देख आता हूँ कि सब ठीक तो है।
नागलोक में पलाश और मिराज वापस लौटते हैं और मिराज पलाश से बातें करने लगता है, पर पलाश का ध्यान मिराज की एक भी बात पर नहीं होता।
मेरे मालिक, क्या आप मुझे सुन रहे हैं?
पलाश को हिलाता है।
मुझे खनक चाहिए। कौन खनक? वही जिसने हमें आटा दिया था। मुझे अब वही लड़की मेरे पास चाहिए। पर वो तो मामूली कन्या है।
पलाश मिराज को एक थप्पड़ मारते हुए।
मैंने तुमसे तुम्हारी राय नहीं पूछी। हुक्म दिया है कि मुझे वही कन्या लाकर दो, चाहे उसके लिए तुम्हें उस मूर्ख शेषनाग को रास्ते से भी हटाना पड़े तो उसे खत्म कर डालना।
और मिराज को खनक को लाने पृथ्वी लोक भेज देता है। नील यह सब छुप कर देख रहा था।
मुझे शेषनाग को आने वाले खतरे से सावधान करना होगा। जाओ मिराज, पृथ्वीलोक से खनक को यहाँ उठा लाओ और ज़रूरत पड़ने पर शेषनाग को भी खत्म कर देना।
नील मिराज और पलाश की यह सब बातें सुन लेता है और शेषनाग की मदद करने पृथ्वी लोक पर जाता है। जाते हुए वह शेषनाग की शक्तियों से भरी बोतल को नागलोक में सुरक्षित रख देता है। उधर शेषनाग और खनक के बीच बढ़ रही दोस्ती भी अब कुछ नई कहानी लिख रही थी। खनक और शेषनाग अब अक्सर साथ ही समय बिताते थे और धीरे धीरे खनक के मन में भी शेषनाग को लेकर अलग भावनाएँ पैदा होने लगी। रेखा, तुझे जनक कैसा लगता है?
कैसा लगता है? मतलब लड़के जैसा लगता है? नहीं बुद्धू, मेरा मतलब है तुझे क्या लगता है, जनक अच्छा लड़का है या नहीं? देख अच्छा ही होगा, पर क्या तूने उसे अपना सच बताया? कहीं ऐसा ना हो कि वो तुझे इस घर की मालकिन समझता हो और पैसे के लालच में आकर तेरे साथ अच्छा बन रहा है। नहीं नहीं, जनक ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मैं जनक को इतना तो जान गई हूँ। मिराज रेखा और खनक की बातें दूर खड़ा होकर सुन रहा था। तभी मिराज ने एक सुंदर लड़की का रूप लिया, जिसने ढेर सारे गहने पहने थे और जनक को ढूँढने लगा। जनक रोज की तरह आज भी जंगल में उसी पेड़ के नीचे सोया हुआ था और खनक के ख्यालों में था कि कुछ देर बाद उसकी आँख लग जाती है। खनक जनक को ढूंढती है। आज मैं जनक को अपना राज बता दूँगी कि मैं कौन हूँ और कहाँ से आई हूँ। लड़की बना मिराज मौका देखकर सोए हुए जनक के बगल में जाकर सो गया और खनक के आने का इंतज़ार करने लगा और तभी वहाँ खनक आ गई। खनक ने जनक के बगल में सोई उस लड़की को देखा और उसके गले में पहने उन ढेर सारे जेवरों को देखा। इसका मतलब रेखा ठीक कह रही थी, जनक को केवल अमीर लड़की से ही प्रेम हो सकता है, मुझ जैसी गरीब के साथ नहीं। मगर जो मेरे साथ था वो क्या था? और रोते हुए वहाँ से जाने लगती है। नील वहीं खड़ा होकर मिराज की सारी चाल देख रहा था कि तभी उसने एक बुढ़िया के रूप में आकर जाती हुई खनक को रोका।
रुक जाओ बेटी,
क्या हुआ माँ जी?
मैंने सब देखा। तुम शायद उस लड़के के पास सोई उस लड़की को देखकर रो रही हो।
खनक यह सुनकर और अधिक रोने लगती है।
रुको बेटी, अपनी आँखों पर इतना भी विश्वास मत करो। तुम यहीं रुको और अब आगे देखना।
खनक और नील वहीं खड़े होकर जनक को देखते हैं। जनक गहरी नींद में सोया हुआ था कि तभी उसकी नींद खुल जाती है और वह अपने पास में सोई उस लड़की को देख चौंक जाता है।
कौन हो तुम बहन? और यहाँ मेरे पास क्यों सो रही हो?
मैं जिस काम के लिए आई थी वो तो हो भी गया, अब मैं चलती हूँ। और हँसते हुए वहाँ से चली जाती है। जनक को कुछ नहीं समझ आता। खनक यह देखकर बहुत खुश होती है। मतलब जनक को तो पता भी नहीं था कि उसके पास कोई है। मैं भी कितना फालतू सोच रही थी कि तभी खनक मुड़कर देखती है तो बुढ़िया वहाँ से गायब होती है। शायद माँ जी चली गई होंगी, पर आखिर वो लड़की है कौन और मेरे और जनक के बीच दूरियाँ क्यों लाना चाह रही थी?
खनक जंगल के अंदर उसका पीछा करती है और देखती है कि चलते चलते वो लड़की एक सांप में बदल जाती है और गायब हो जाती है। हे शिवजी, ये क्या, एक इच्छाधारी सांप? कहीं उन लोगों को ये पता तो नहीं चल गया कि मैं कहाँ हूँ और वो मुझे वापस लेने आ गए हैं। मुझे इन लोगों से जनक को भी बचाना होगा। खनक जनक के पास जाती है और देखती है कि वह तो फिर से सो गया है और वो भी उसके पास जाकर लेट जाती है। जैसे ही खनक का हाथ जनक को छूता है तो दोनों को झटका लगता है, पर कोई कुछ नहीं बोलता और जनक उसको सीने से लगा लेता है।
कितना सुहाना सपना है। काश मेरी खनक असलियत में भी मुझसे यूँ ही लिपट कर सोए।
तभी खनक बोलती है, <coughs> वैसे ये सपना नहीं है। जनक इतना सुनते ही चौंक कर उठ जाता है।
अरे खनक तुम यहाँ, माफ करना, मुझे लगा कि मैं सपना देख रहा हूँ।
हाँ, पर मुझे अच्छा लगा। और शर्माते हुए वहाँ से वापस घर लौट जाती है। जनक भी बहुत खुश होता है और घर जाने लगता है। तभी नील आकर जनक का हाथ पकड़ लेता है।
शेषनाग, शेषनाग मेरी बात सुनिए।
पर जनक शक्तियां जाने से नील को पहचान नहीं पाता और उसकी बात सुने बिना ही घर लौट जाता है।
शेषनाग को मुझे कैसे भी आने वाले खतरे के बारे में आगाह करना होगा।
मिराज नागलोक जाकर पलाश को पूरी घटना के बारे में बताता है।
मालिक, अब आप देखना खनक जनक से नफरत करेगी और तब आप उसे अपने इश्क के जाल में फंसा लेना। <laughs> मगर तुम वापस क्यों आए? जब तक उस शेषनाग को रास्ते से ना हटा दो तुम वापस मत आना।
अगले दिन नील फल वाले के रूप में खनक के घर के बाहर जाता है। ए फल वाले, ये स्ट्रॉबेरीज कितने की दी?
मैडम, ये तो बहुत महँगा फल है, आप ई सेब लीजिए, आपकी तरह है एकदम गोल।
क्या मैं तुम्हें गोल लगती हूँ, बदतमीज? और कल्याणी को बुलाने अंदर जाती है। खनक यह सब देखकर हंस रही थी और जनक खनक को देखकर खुश हो रहा था।
शेषनाग को उनका वास्तविक प्रेम मिल चुका है। अब मुझे उन्हें सब बताकर उनकी शक्तियों को उन्हें वापस दे देना चाहिए। अगर ज्यादा देर हुई तो पलाश पूरे नागलोक को तबाह कर देगा।
सुन जनक, तू ही जाकर उस फल वाले से फल लेकर आ। पता नहीं उसने पूनम बिटिया को क्या बोला।
जनक नील के पास जाता है और नील एक खुला नारियल जनक को पकड़ा देता है और कहता है,
शेषनाग, इसमें एक चिट्ठी और निशानी है, आप इसे जरूर देख लें।
और वहां से चला जाता है। खनक यह सब देख रही थी। ऐसा क्या होगा उस नारियल में? मुझे भी देखना है।
जनक नारियल ले जाकर रसोई में रखता है और काम करने लग जाता है। खनक नजर बचाकर चुपके से नारियल उठाकर ले जाती है और उसमें रखी एक अंगूठी निकालती है। दरअसल वो अंगूठी जनक की थी जब वह शेषनाग था। जैसे ही खनक वह अंगूठी उठाती है, एक दिव्य शक्ति प्रकट हो जाती है। तो तुम्हें तुम्हारे काल ने ढूंढ ही लिया खनक। और तभी वहां जनक भी आ जाता है और खनक के हाथ से वो चिट्ठी और अंगूठी ले लेता है।
तुम्हें मेरी चीजों को हाथ नहीं लगाना चाहिए खनक।
मगर इसमें ऐसा क्या है? और वो अंगूठी, उसमें से अजीब सी रोशनी कैसी निकली थी? कौन हो तुम जनक? जनक खनक के एक भी सवालों का जवाब दिए बिना ही वहां से चला जाता है और नील की दी हुई चिट्ठी और निशानी देखकर वह कौन है यह याद करता है। एक और मिराज पलाश के आदेश से पृथ्वी लोक पर वापस आकर देखता है कि जनक और खनक अब भी साथ हैं।
ऐसा कैसे हो सकता है? मुझे कोई और तरकीब निकालनी होगी।
और मुस्कुराते हुए खनक के घर के बाहर खड़ा हो जाता है।
यदि मैं ये साबित कर दूं कि जनक एक जहरीला सांप है तो लोग उसे पीट पीट कर मार डालेंगे। <laughs> कितना होशियार हूं मैं।
अरे अरे ओ कामचोर लड़के, इधर आ, जरा मेरी मालिश तो कर दे।
जनक भागा भागा कल्याणी के पास जाता है और मिराज भी बस मौके की तलाश में रहता है कि तभी खनक उससे तेल की कटोरी छीन लेती है। बड़े आए मेरी माँ की तेल मालिश करने वाले। हाँ, पहले मुझे बताओ चिट्ठी में क्या था? और मुड़कर कल्याणी के कमरे में चली जाती है। जैसे ही खनक कल्याणी की मालिश शुरू करती है, मिराज कमरे की बत्ती गायब कर देता है और खिड़की से कमरे में आ जाता है। वह नाग रूप में था। मिराज देखता है कि कमरे में तो जनक नहीं खनक है। ये क्या? ये तो नागलोक का नाग है, कहीं ये वही तो नहीं? मुझे और मेरे जनक को इससे खतरा है। कुछ देर बाद जब रोशनी आती है तो कल्याणी जोर से चीखती है। सामने एक काला सांप घायल पड़ा था। जनक भागा भागा कमरे में आता है
खनक, तुम ठीक तो हो ना?
और सामने घायल सांप को देखकर समझ जाता है।
अरे ये तो नागलोक का शैतान नाग है, मगर इसका ये हाल किसने किया? इस कमरे में तो बस खनक और ये कल्याणी ही है, तो कहीं
कमरे में अंधेरे में मिराज की चाल मिराज पर ही भारी पड़ जाती है। वो वहीं पड़ा तड़पता रहता है और पलाश के पास संदेश पहुंचा देता है।
खन खनक कोई मामूली लड़की नहीं है, बल्कि वो एक वो एक नहीं खनक, ऐसा मत करना।
और पूरी बात बोलने से पहले ही जान दे देता है। तभी कमरे में पूनम आ जाती है और सामने पड़े मरे हुए काले नाग को देखकर चिल्लाती है।
माँ, मैंने कहा था ना ये नागिन, ये दुष्ट चुड़ैल एक दिन हमारे लिए खतरा बनेगी, पर पता नहीं आपने इसे क्यों रखा हुआ था। नहीं नहीं माँ जी, मैं आपकी बेटी हूँ।
बेटी? कैसी बेटी? जमीन से उठाई हुई लड़की को बेटी नहीं कहते। और मैं तो तुझे नौकरानी बनाने के लिए ही तो लाई थी घर में, पर अब तेरी कोई जरूरत नहीं है। निकल जा यहाँ से।
और खनक को धक्का मारकर घर से निकाल देती है। जनक यह सब खड़ा खड़ा देख रहा था, पर वह कुछ नहीं समझ सका कि आखिर यह हुआ क्या। जनक खनक को ढूंढने जंगल की ओर जाता है, मगर उसे ढूंढते ढूंढते देर रात हो जाती है कि तभी उसे ख्याल आता है कि खनक जरूर उस कुएं के पास मिलेगी। पूर्णिमा की चांदनी रात थी और जनक देखता है कि खनक कुएं की मुंडेर पर दोनों हाथ फैलाए खड़ी थी।
नहीं खनक, ऐसा मत करना, रुको।
और तभी खनक एक बार मुड़कर जनक की ओर देखती है और कुएं में कूद जाती है। अब देखिए अगले एपिसोड में, क्या खनक ने हालात के आगे मजबूर होकर कुएं में कूदकर जान दे दी या अभी भी खनक का राज खुलना बाकी है? और मिराज के जाने का सदमा पलाश से अब क्या कराने वाला है? क्या नील शेषनाग पर आने वाले खतरे को टाल पाएगा? यह जानने के लिए देखते रहिए शेषनाग और नागिन की प्रेम कहानी का अगला भाग हमारे चैनल Love City पर। जनक भागता हुआ कुएं के पास जाता है और जोर से चिल्लाता है। तभी उसकी नजर कुएं के पास पड़ी खनक के कपड़ों पर जाती है।
खनक के कपड़े यहाँ कैसे? उसने तो अभी मेरे सामने कुएं में छलांग लगाई है।
जनक तभी कुएं में झांक कर देखता है। चांद की रोशनी से कुएं का पानी चमक रहा था और फिर कुछ ऐसा होता है जिससे जनक एकदम चौंक जाता है। जैसे ही जनक कुएं में झांकता है, कुएं से एक बड़ी धार ऊपर उठती है, जिस पर एक बहुत विशाल काली नागिन कुंडली मारकर बैठी हुई थी।
अरे ये तो कोई नागिन है, मेरी खनक कहाँ चली गई?
तभी उस काली नागिन के सर पर रखी एक चमकीली वस्तु जोर से चमकने लगती है और देखते ही देखते वो वहां से गायब हो जाती है। नील यह सारा दृश्य पेड़ के पीछे छुपकर देख रहा था। जनक यह देखकर चौंक जाता है।
वो नागिन कहाँ गायब हो गई? और खनक वो भी नजर नहीं आ रही है। खनक, खनक कहाँ हो तुम?
जनक कुएं में झांक कर देखता है कि खनक वहां बेहोश पड़ी है और खनक को कुएं से बाहर निकालता है।
अरे खनक का शरीर तो ठंडा पड़ चुका है, मैं इसे आग के पास रख देता हूँ।
और जनक वहां आग जलाकर खनक को आग के पास रख देता है। जैसे ही खनक का शरीर जैसे ही आग के संपर्क में आया, वो रंग बदलने लगा और खनक के शरीर से उसकी चमड़ी अलग होने लगी।
ये खनक को क्या हो रहा है?
और देखते ही देखते जमीन पर लेटी हुई खनक नागिन के रूप में आ गई।
जनक खनक का यह रूप देखकर चौंक जाता है।
तो क्या तो क्या खनक एक नागिन है?
खनक को भी होश आ जाता है और वो मानव रूप में आ जाती है। हाँ जनक, यही मेरा सच है। मैं जानती हूँ इस सच को जानने के बाद तुम कभी भी मुझसे बात नहीं करना चाहोगे और शायद तुम्हें मुझसे डर भी लग रहा होगा, पर उससे पहले तुम्हें मेरी बात सुननी होगी। जनक खनक की ओर बस देखता रहता है। ये बात उस समय की है जब मेरे बाबा ऋषभ नागलोक के नागराज के सबसे अच्छे दोस्त थे और मेरी माँ सुमित्रा नागरानी की सबसे अच्छी सहेली थी। मेरे बाबा नागराज को जब भी कोई सलाह देते तो नागराज उसे हमेशा मानते थे और फिर एक दिन नागराज के पास नागलोक का सबसे दुष्ट नाग आया। उसने नागराज से एक सौदा करना चाहा, पर उसके इरादे बहुत बुरे थे।
हे नागराज, मुझे देवलोक के सबसे कीमती खजाने का पता लगा है। यदि हम लोग नागलोक की संपूर्ण शक्ति लेकर देवलोक पर हमला कर देते हैं तो वो खजाना और उसमें छिपी अतुल्य शक्तियां हमारे लोक की होंगी और फिर हम सर्वशक्तिमान हो जाएंगे। हा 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 हा। ये तुम क्या कह रहे हो बच्चे? ये सब गलत काम है। हम नागलोकवासी ऐसा पाप करने का सोच भी नहीं सकते हैं। चलो जाओ यहाँ से, और तुम्हारे माता पिता कहाँ हैं उन्हें हमारे पास भेजना।
तभी मेरे बाबा ने नागराज के कान में कुछ कहा।
हे देव, हमारे नागलोक में किसी नाग के मन में ऐसे विचारों का पैदा होना अच्छी बात नहीं है। हमें जरूर उसके माँ बाप से बात करनी चाहिए।
जब बाबा नागदेव से अपनी बात कह रहे थे तब उस दुष्ट नाग ने मेरे बाबा को यह सब कहते हुए देख लिया था और उन्हें घूरता हुआ वहां से चला गया। अगले दिन नागराज ने उस नाग के माँ बाप को अपने दरबार में बुलवाया और उनके बेटे की कही बात बताई।
मैंने तुम्हें कहा था ना, हमारे बेटे के लक्षण कुछ ठीक नहीं है। अब देखो, ये बात सबके सामने आ ही गई।
आप ठीक कह रहे हैं, पर मेरी भी माँ की ममता है, कैसे ना इसकी चीजें छुपाती। मुझे डर था कि अगर इसका सच सबको पता चल जाएगा तो इसे सजा दी जाएगी।
ये तुम दोनों क्या बात कर रहे हो? हे नागराज, हमें क्षमा करे। हमें बहुत पहले ही समझ आ गया था कि हमारे बेटे में छल और कपट ने जगह ले ली है। इसने आज से पहले नागलोक में भी चोरियां की है और आपको याद है, आपका कीमती मुकुट जब गायब हुआ था तो वो हमारे ही बेटे ने चुराया था।
तभी वहां से नागराज का बेटा गुजरता हुआ महल से बाहर चला जाता है और वो दुष्ट नाग उसे वहां से उठाकर बाहर ले जाता है। यह दृश्य नागरानी और खनक की माँ सुमित्रा देख लेती है और नागराज को बताती है।
नागराज, आप चिंता ना करें, मैं राजकुमार को अभी लेकर आता हूँ।
और उस समय मेरी माँ गर्भवती थी। एक और बाबा उस नाग से राजकुमार को लेने गए थे और मैंने राजमहल में जन्म लिया।
तभी एक घोर भविष्यवाणी हुई।
ये जो बच्ची है, ये इस नागलोक की किस्मत बनकर आई है और यही बुराई का अंत करेगी।
बाबा राजकुमार को उस दुष्ट नाग से बचा लाए।
ऋषभ, अब तुम ही बताओ, मुझे इस नाग को क्या सजा देनी चाहिए और उसके परिवार के साथ क्या करना चाहिए? नागराज, हमें इसको नागलोक से बाहर निकाल देना चाहिए, मगर इसके माता पिता को सम्मान से इसी लोक में रहने देना चाहिए। इसमें इनकी कोई गलती नहीं है।
नागराज को बाबा की बात अच्छी लगी और उन्होंने उस दुष्ट नाग को नागलोक से बाहर फेंक दिया।
आज तो मैं जा रहा हूँ, मगर ध्यान रखना, एक दिन ज़रूर लौट कर आऊँगा और इस भविष्यवाणी को गलत साबित कर दूँगा।
और फिर वो चला गया।
फिर फिर आगे क्या हुआ?
धीरे धीरे समय बीतता जा रहा था। नागराज का महल मेरे और राजकुमार की आवाज़ से गूंजता रहता। बाबा और नागराज हम दोनों को खेलता देख बहुत खुश होते थे। सुनिए ना, हमारा बेटा खनक के साथ कितना खुश रहता है। बिल्कुल वैसे ही जैसे मैं और सुमित्रा दोस्त हैं और आप और ऋषभ भी।
जी नागराज, रानी ने एकदम सौ टके की बात कही है।
तो क्यों ना इन दोनों को उम्र भर के लिए ही एक साथ कर दें? मतलब ये आप क्या कह रही हैं नागरानी?
ये तो तुमने बहुत ही सही बात कही। हरक बिटिया का राजकुमार के साथ विवाह करके हम तो धन्य हो जाएँगे।
सब बहुत खुश होते हैं कि तभी नागलोक में खबर आती है कि आग लगने से एक नाग नागिन का जोड़ा बुरी तरह जलकर मर गया है। नागराज और बाबा दोनों वहाँ देखने जाते हैं और जो देखते हैं वे बहुत ही डरावना था।
क्या वो ऐसा क्या देखते हैं? बोलो खनक।
जनक वहाँ वही दुष्ट नाग खड़ा था जिसे नागराज ने नागलोक से बाहर निकाला था। किसे पता था कि वही नागलोक का काल बनकर लौटेगा। उसने अपने ही माँ बाबा को जला दिया था और फिर उसने
बताओ खनक, आगे क्या हुआ?
फिर उसने नागराज पर हमला किया, मगर मेरे बाबा ने नागराज को बचा लिया।
नागराज, आप जाइए यहाँ से। इस दुष्ट को मैं देखता हूँ। आप जाइए। आप नागरानी के पास जाइए और सुमित्रा और बच्चों के साथ रहिए।
और उसके बाद उसने बाबा को मार दिया। ना जाने ऐसी कौन सी शक्ति उसके हाथ लगी थी कि जो भी उसके रास्ते में आया, वो सबको मारता गया और महल पहुँच गया। वहाँ नागराज और नागरानी थे। नागरानी ने राजकुमार को नागदेव को सौंप दिया।
हे राजन और रानी, मेरा कर्तव्य है आप दोनों की रक्षा करना। आप यहाँ से चले जाइए और मैं महल में ही रहकर इसे रोकने का प्रयास करती हूँ। नागरानी के कहने पर भी माँ वहाँ से नहीं गई और जब उस नाग ने महल पर हमला किया तब माँ घायल हो गई
मुझे लड़की दे दे बेवकूफ़ नागिन, वरना तेरी भी जान चली जाएगी। इसे मार कर मैं अपनी किस्मत बदलूँगा।
और मुझे लेकर भागती है और माँ बच नहीं पाई। मगर मरने से पहले उसने मुझे पृथ्वी लोक पर फेंक दिया था और मैं यहाँ आ गई और ऐसे उस नाग ने मेरे माँ बाबा दोनों को मार डाला। और यहाँ फिर मैं कल्याणी को कचरे में पड़ी मिली। उसने मुझे उठाया और घर ले आई। मेरे लिए सब नया था, नए लोग, नई दुनिया, तो मैंने उसी को अपना मान लिया और तब से यही हूँ। मगर धीरे धीरे सबको महसूस होने लगा कि मैं नागिन हूँ।
पर उस समय तुम बहुत छोटी थी तो तुम्हें ये सब कैसे पता?
जब मेरी माँ मुझे पृथ्वी लोक पर भेज रही थी तब उन्होंने मेरे मन में ये सभी बातें एक याद बनकर डाल दी थी, जो मुझे मेरे अठारहवें जन्मदिन पर याद आ गई थी और तब से मैं उस नाग से बदला लेने की आग में जल रही हूँ। जनक। जनक एकदम चुप खड़ा था। मैं जानती हूँ यह सब बहुत अजीब है। एक नागिन लड़की से कौन इंसान प्रेम करेगा? अब तो तुम मेरी शक्ल भी नहीं देखना चाहोगे।
खनक, मुझे तुम्हें कुछ बताना है।
हाँ बोलो ना जनक।
आ, मेरा नाम जनक नहीं है और जिस कहानी में तुम नागराज और नागरानी की बात कर रही थी वो मेरे माता पिता थे।
यह सुनते ही खनक चौंक जाती है। क्या? तो इसका मतलब है कि तुम ही वो नागलोक के राजकुमार हो?
खनक, तुम्हारी इस कहानी में नागलोक के जिस नागराज और नागरानी का तुम ज़िक्र कर रही हो, असल में वो मेरे माता पिता थे।
जनक, ये तुम क्या कह रहे हो? तो तुम ही वो राजकुमार हो जो बचपन में मेरे साथ खेला करते थे?
हाँ खनक, मैं ही नागराज का बेटा हूँ। मुझे भी कुछ धुंधला धुंधला सा याद है।
राजकुमार जल्दी इधर आओ, देखो मुझे क्या मिला है।
ओफो, तुम कब बड़ी होगी पागल लड़की? अब पेड़ से उतरो भी तुम्हें लग जाएगी।
<laughs> तुम तो डरपोक हो डरपोक। देखो मुझे यहाँ एक चिड़िया मिली है, इसके पंख में चोट लगी है। मैंने इस पर दवा तो लगा दी है, पर क्या तुम नदी से पानी ले आओगे थोड़ा सा? और राजकुमार नदी से पानी लेने जाता है कि तभी खनक दबे पांव पेड़ से उतरकर राजकुमार को नदी में धक्का दे देती है। <laughs> मजा आया, देखो देखो महान राजकुमार जी इस छोटे खनक के आगे डूब रहे हैं।
तभी राजकुमार हाथ पकड़कर खनक को भी पानी में खींच लेता है और दोनों पानी में खूब खेलते हैं। <laughs> हाँ, कितने मजे करते थे हम दोनों।
पर मुझे ये सब अभी तक याद क्यों नहीं था?
शायद इसीलिए ताकि तुम खुद मुझे ढूँढने आ सको। और मुझे तो इसलिए सब याद है क्योंकि माँ ने मरने से पहले अपनी सारी यादें मुझे दे दी थी। जनक खनक का हाथ पकड़कर उसकी आंखों में देखता है और दोनों गले लगते हैं। तो जनक, तुम भी एक नाग हो? <laughs> मैं तो सोची तुम मुझे नागिन के रूप में देखकर डरकर भाग जाओगे।
वो वो मैं नाग नहीं, नागलोक का शेष नाग हूँ, सबसे बड़ा नाग।
अच्छा जी, तो अब मेरा छोटा राजकुमार शेषनाग बन गया है। वैसे शेषनाग तुम्हारा नाम क्या है? जहां तक मुझे पता है जनक तो नहीं है।
अब मैंने कभी इस बारे में सोचा ही नहीं। नागलोक में सब मुझे शेषनाग के नाम से ही बुलाते हैं, पर तुम मुझे जनक नाम से ही बुला सकती हो।
खनक मुस्कुराती है। जनक, तुम अगर शेषनाग हो तो यहाँ पृथ्वीलोक पर क्या कर रहे हो?
वो वो मैं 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 वो
तभी पेड़ के पीछे से नील बाहर आता है।
मैं बताता हूँ शेषनाग यहाँ क्या कर रहे हैं।
तुम तुम कौन हो?
मैं भी नागलोक का एक छोटा सा नाग हूँ, जिसका धर्म बस शेषनाग की सेवा करना है। हे नागिन, शेषनाग अपना नागलोक और नाग जीवन छोड़कर इस पृथ्वी लोक पर केवल सच्चे प्रेम की तलाश में आए हैं, जो उन्हें आपके रूप में प्राप्त हुआ है। हाँ खनक, मैं यहाँ प्रेम की तलाश में आया था और फिर तुम मुझे मिली। मैं तुमसे बहुत प्रेम करता हूँ। क्या तुम भी मुझसे प्रेम करती हो?
हाँ जनक, मुझे भी आज से पहले इतना अच्छा किसी के साथ महसूस नहीं हुआ। मैं भी तुमसे प्रेम करती हूँ।
तो क्या तुम मेरे साथ नागलोक चलोगी?
हाँ जनक, मैं चलूंगी तुम्हारे साथ, जहाँ तुम कहोगे वहीं चलूंगी। जनक, नागराज और नागरानी कहाँ हैं?
खनक, बहुत साल पहले वो दोनों नाग लोग मुझे सौंप कर कहीं दूर चले गए और फिर कभी नहीं लौट कर आए। तब से मैं बहुत अकेला हो गया था, पर अब मुझे तुम मिल गई हो। नियति ने हमारे बचपन के इस प्यार को वापस मिलाया है। आओ नागलोक लौट चलें। शेषनाग, मैं आपको नागलोक के बारे में ही बताना चाह रहा था। अब वहां वहां क्या नील? वहां सब ठीक तो है ना? पलाश ठीक तो है ना? शेषनाग, पलाश ने आपको धोखा दिया है और वो नागलोक में तबाही मचा रहा है। क्या? पर ऐसा कैसे हो सकता है? वो तो मेरा बहुत अच्छा दोस्त है और बड़े भाई के जैसा है।
खनक बार बार पलाश का नाम सुनकर चौंक रही थी कि अचानक से उसे कुछ याद आता है।
जब खनक की माँ खनक को लेकर भाग रही थी और वो दुष्ट नाग सुमित्रा के पीछे पड़ा था, तब सुमित्रा ने पलटकर उसे ललकारा था। ए दुष्ट धोखेबाज पलाश, तू याद रखना, आज जिस लालच से तूने इस नागलोक को तबाह कर दिया है, एक दिन तेरा वही लालच तुझे बर्बाद कर देगा। मेरी बेटी ही तेरा काल बनेगी पलाश, तू याद रखना। क्या कहा तुमने, पलाश?
हाँ खनक, क्यों, क्या हुआ?
जनक, जिस नाग की वजह से आज मेरे माँ बाबा और तुम्हारे माँ बाबा हमारे साथ नहीं है, वो और कोई नहीं, वही पलाश है। हाँ, मुझे याद आ गया, पलाश ही वो नाग था जिसने नागलोक को उजाड़ दिया था।
ये सब उस पलाश ने किया था और मैं आज तक उसे अपना मित्र मानता आया था और उसी के हाथ में अपना राजपाट देकर आ गया। अभी भी देर नहीं हुई है शेषनाग, हम लोग नाग लोक वापस जाकर पलाश को हरा सकते हैं।
और जनक, खनक और नील तीनों नागलोक पहुंचते हैं।
शेषनाग, सबसे पहले आप अपनी नाग शक्तियों वाली बोतल से अपनी सारी शक्तियां वापस ले लीजिए, वरना पलाश को हराना मुश्किल हो जाएगा।
और नील शेषनाग को उनकी नाग शक्ति दे देता है। यदि पलाश इतना ही ताकतवर है तो उसने आज तक तुमसे नागलोक क्यों नहीं लिया?
वो इसलिए देवी क्योंकि नागराज और नागरानी ने जाने से पहले नागलोक को एक कवच के अंदर सुरक्षित कर दिया था और उस कवच का असर तभी खत्म हो सकता था अगर शेषनाग खुद से अपनी जगह पलाश को देते, और जब शेषनाग ने ऐसा किया तो कवच टूट गया और पलाश की शक्तियां बढ़ गईं।
तो अब हमें कोई योजना बनानी होगी जिससे हम पलाश को पृथ्वी लोक पर ले जाकर खत्म कर सकें। वहां उसकी शक्तियों का असर कम हो जाएगा। और तीनों एक योजना बनाते हैं और कुछ देर बाद नील शेषनाग को रस्सी से बांधकर पलाश के सामने ले जाकर गिरा देता है।
ये सब क्या है? हे महानाग, मैंने आपका शक्ति प्रदर्शन देखा है और मैं समझ गया हूं कि इस नागलोक पर राज करने का हक केवल आपका है। इस कमजोर शेषनाग का साथ देकर मुझे कुछ भी हासिल नहीं होता, इसीलिए मैं आपके लिए इसे यहां उठा लाया। हा, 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 हा। देखा मेरा डर, क्या कुछ नहीं कर सकता। बोलो बच्चे, क्या चाहिए तुम्हें? हे नाग, मुझे आपका सबसे खास नाग बनना है।
पलाश नील की बात सुनकर बहुत खुश होता है।
देख शेषनाग, तू खुद को सबसे बड़ा मानता था ना, अब देख तू कैसे मेरे कदमों में पड़ा है। नाग, मेरे पास आपके लिए एक और तोहफा है।
और रस्सी से बंधी हुई खनक को भी खींचकर पलाश के सामने ले आता है।
लीजिए, ये आपके लिए सबसे खास तोहफा। ये क्या? ये तो वही अद्भुत सुंदरी जो किसी अप्सरा से कम नहीं है, वो मेरे सामने खड़ी है। वाह!
और नील से प्रसन्न होकर उसे अपनी गद्दी पर बिठाता है। दुष्ट नाग, तूने मेरे माँ बाप को मारा, अब देख मैं तेरा क्या हाल करूंगी। अब बताती हूँ तुझे पलाश, देखना मेरा जनक तेरे टुकड़े टुकड़े कर देगा।
जनक अपनी रस्सियाँ खोलकर उठना चाहता है, पर उठ नहीं पाता। जनक, दिखा दो इसे, दिखा दो इस दुष्ट नाग की औकात क्या है।
खनक मेरी शक्तियाँ काम नहीं कर रही हैं।
मगर वो शक्तियों वाली जादुई बोतल को तो तुमने पी लिया था ना, फिर फिर क्या हुआ?
पता नहीं खनक, मैं एक आम मनुष्य जितना बेबस महसूस कर रहा हूँ। क्या हुआ शेषनाग, तुम्हारी शक्तियाँ काम नहीं कर रही? कहीं ऐसा तो नहीं कि नील ने तुम्हें धोखा दिया हो, तुम्हारी शक्तियाँ वाली बोतल बदल कर नकली बोतल रख दी हो। हा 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 हा।
जनक और खनक दोनों नील की ओर देखते हैं। नील मुस्कुराता है।
मुझे माफ करना मेरे प्यारे शेषनाग।
पलाश और नील दोनों हंसते हैं। जनक सामने बंधा पड़ा था और अपनी शक्तियों से रस्सी को खोलना चाह रहा था, पर वो ऐसा नहीं कर पा रहा था।
क्या हुआ जनक, तुम्हारी शक्तियां काम नहीं कर रही? कहीं ऐसा तो नहीं है कि इस नन्हे नाग नील ने तुम्हारे साथ धोखा किया है?
और नील हंसने लग जाता है,
<laughs> नील, तुम आखिर तुमने ऐसा क्यों किया?
जोर से रोते हुए,
मुझे माफ कर दो शेषनाग, मैं मजबूर था, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई। <laughs>
और तभी अचानक से हंसने लगता है।
<laughs> तुझे क्या लगा मैं ऐसे ही रहूंगा तेरे आगे? अरे पागल शेषनाग, तू कभी समझ ही नहीं पाया, ये सारा बिछाया जाल मेरा ही था। क्या मतलब? मैं बताता हूँ, ये छोटा नाग नील है ना, तेरा दोस्त, वो असल में मेरा बेटा है और मैं उसका दुष्ट पिता। <laughs> क्या नील, क्या ये सच है? मुझे लगा कि तुम मुझे समझते हो। मूर्ख शेषनाग, कोई अपना राज्य छोड़कर जाता है क्या? वो भी ऐसे दोस्त को देकर जो इस नागलोक को पाने के लिए सालों से तड़प रहा हो। मैं सुनाता हूँ तुम्हें एक कहानी। जब मैंने नागलोक पर हमला किया था और नागराज और नागरानी बच गए थे, तब उन्होंने एक कवच बनाकर नागलोक को सुरक्षित कर दिया था ताकि मैं इसमें प्रवेश न कर सकूं। पर उन बेचारों को पता ही नहीं था कि मैं तब नागलोक में ही छिपा था और फिर मैंने तुमसे दोस्ती की और बस मौके की तलाश में ही रहता था कि कब तुम अपनी मर्जी से ये राजपाट मुझे दे दो। और फिर उस दिन मैंने तुम्हें परेशान देखकर तुम्हारे दिमाग में प्यार का कीड़ा डाल दिया और तुम मेरी सभी बातों में आ गए और मौका पाकर मैंने तुम्हारी शक्तियों वाली बोतल भी बदल दी। अब तुम केवल एक कमजोर लड़के ही हो शेषनाग, और अब इस खनक को मैं अपनी रानी बनाऊंगा। वैसे मुझे नील ने बताया कि ये वही भविष्यवाणी वाली लड़की है जो मेरा अंत करने आई है। <laughs> कोई नहीं, इतनी खूबसूरत लड़की के हाथों तो मैं मरना भी पसंद करूंगा। बाबा, आप खनक को यहाँ से ले जाइए, मैं इस बेवकूफ शेषनाग को संभाल लूंगा।
और पलाश खनक को उठाकर ले जाता है। छोड़, छोड़ मुझे दुष्ट हत्यारे, जिसने मेरे माँ बाबा को मार डाला, मैं उसकी रानी कभी नहीं बनूँगी।
चुप कर, मेरे साथ चलो, वरना तुम्हारे माँ बाप की तरह मैं तुम्हारा भी फन को चल दूँगा।
और उधर नील शेषनाग के पास जाकर उसे मारता है।
तेरे बाबा ने मेरे बाबा को यहाँ से निकाला था ना? अब देख मैं कैसे तुझसे बदला लेता हूँ। तुम गलती कर रहे हो छोटे।
तभी शेषनाग के पास एक पीली रोशनी आती है।
उठो बेटा, उठो, तुम कमज़ोर नहीं पड़ सकते हो। मैं हूँ तुम्हारा पिता नागराज। इस नील ने चाल चलकर तुम्हारी नाग शक्ति की जगह बदल दी थी। तुम्हारी असली शक्ति पलाश के सिंहासन के नीचे छिपी हुई है। तुम उठो और खत्म कर दो इन दोनों को।
इतना सुनते ही शेषनाग को जोश आ जाता है और वो चिल्लाते हुए उठकर खड़ा हो जाता है।
अच्छा तो मेरे सामने शक्ति दिखाएगा। रुक, अभी बताता हूँ तुझे।
और नील शक्ति से जनक के ऊपर वार करता है, मगर जनक उछलकर पलाश के सिंहासन के पास कूदकर चला जाता है और उसके नीचे रखी शक्तियों भरी बोतल को निगल जाता है।
नहीं, तुम्हें नहीं मिल सकती थी।
जनक शक्तियाँ पाते ही शेषनाग के रूप में आ जाता है और नील के सामने एक बहुत बड़ा काला नाग खड़ा होता है।
बच्चे, मैंने कहा था ना, तू गलत कर रहा है।
शेषनाग अपनी पूंछ से नील पर वार करते हैं और वो घायल होकर बेहोश हो जाता है और शेषनाग उसे कंधे पर उठाकर खनक को ढूँढने लग जाते हैं। वहाँ पलाश ने एक गुफा में खनक को कैद कर दिया था और उसे अपनी शक्तियों के बने गोले से बाँध दिया था। शेषनाग खनक को ढूंढते हुए उस गुफा के पास जाते हैं और वहाँ खनक की आवाज़ सुनते हैं। बचाओ बचाओ मुझे जनक, कहाँ हो तुम? पलाश खनक के नज़दीक बढ़ रहा था और जैसे ही खनक को छूने जाता है, तभी शेषनाग नील के शरीर को गुफा के अंदर फेंक देता है। पलाश नील के पास जाकर रोता है।
नील बेटा बेटा उठ, क्या हुआ तुझे? चिंता मत कर, ये बस बेहोश हुआ है। मैं तुझ जैसा नहीं हूँ। तेरी मेरी लड़ाई में मैं इसे नहीं मारना चाहता हूँ।
और पलाश गुस्से से शेषनाग पर आक्रमण करता है। दोनों में घमासान युद्ध होता है। कभी पलाश शेषनाग पर लाल रोशनी फेंकता है तो कभी शेषनाग हरी रोशनी फेंक रहे थे। पलाश ने गुफा में छिपी तलवार निकाली और उससे लड़ने लगा। तब शेषनाग ने भी जादू से हथियार बना लिया और वो भी लड़ने लगे। दोनों में तेज लड़ाई हो रही थी, मगर पलाश पर शेषनाग की किसी भी वार का असर नहीं हो रहा था कि तभी खनक के कान में एक आवाज़ आती है, जो सुमित्रा की आवाज़ थी। मेरी बिटिया, ये वक्त यूँ हारने का नहीं है। तुझे पलाश की कैद से खुद को छुड़ाकर शेषनाग की मदद करनी होगी। और तू भूलना मत, इस पलाश का वध तुझे ही करना है। पलाश की सारी शक्तियाँ उसकी सिर के बीचों बीच है। यदि तू वहाँ मारेगी तो ही ये मरेगा, वरना इसकी मौत नहीं होगी।
और खनक पूरी ताकत लगाकर पलाश की कैद से निकलने की कोशिश करती है, पर नहीं निकल पाती। तभी खनक देखती है कि जमीन पर पड़े नील को होश आ जाता है और वो शेषनाग पर हमला करने के लिए उठता है, मगर खनक उसे अपने पास बुलाती है। देखो नील, तुम्हारे मन में पलाश ने क्या जहर भरा है मैं जानती हूँ, मगर मैंने तुम्हें देखा है, तुम बुरे नहीं हो, तुम अच्छे नाग हो।
ये तुम क्या बकवास कर रही हो? मैं मेरे बाबा का ही साथ दूंगा।
नील, जरूरी नहीं है कि जहरीले सांप का बेटा भी जहरीला ही निकले। तुम अभी भी अच्छा काम करके शेषनाग की भक्ति कर सकते हो। उधर पलाश शेषनाग पर आक्रमण करके उन्हें गिरा देता है और तलवार उनकी छाती में मारने ही वाला था कि तभी नील की मदद से खनक ने खुद को छुड़ा लिया और अपनी आंखों से एक नीली शक्ति पलाश के सर पर मारी। जैसे ही पलाश के सिर पर चोट लगी तो उसका सिर बुरी तरह से चकरा गया और वो दूर जाकर गिर पड़ा।
नील, तूने अपने बाप को धोखा दिया, मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा।
शेषनाग और खनक दोनों मिलकर पलाश के सर पर चोट मारते हैं। भूल मत पलाश, इतिहास दोहराया जा रहा है। तूने भी ऐसे ही मेरे मासूम माँ बाबा को मार डाला था, मगर तेरा बेटा ऐसा नहीं है, वो तो बुराई का अंत कर रहा है।
मुझे माफ करना आप सभी, मैं शक्ति के लालच में अंधा हो गया था, पर अब मैं जा रहा हूँ। मुझे माफ करना बेटा।
और पलाश रोता हुआ तड़प तड़प कर मर जाता है। नील भी पलाश के पास जाकर रोने लगता है और वचन देता है कि अपनी आगे की जिंदगी में शेषनाग की रक्षा करेगा। जनक और खनक एक दूसरे से गले लगते हैं और खुशी-खुशी शेषनाग नागलोक को फिर से संभाल लेते हैं। पूरा नागलोक शेषनाग और खनक का स्वागत करता है।
ऐसी इंटरेस्टिंग स्टोरी देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल Love City और हाँ, बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें ताकि हमारी कोई भी स्टोरी आपसे मिस ना हो जाए।